आप देख रहे हैं Rashtriya Hindi News.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtriya Hindi News और मैं हूँ आपके साथ सार्विका श्रीवास्तव। रुक करते हैं खबर की ओर।
चक्रवाती तूफान दाना का जबरदस्त दहशत देखने को मिल रही है, जिसके कारण ओडिशा और पश्चिम बंगाल सरकारों ने संवेदनशील इलाकों को खाली कराकर नागरिकों को सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाने का कार्य शुरू कर दिया है। चक्रवाती तूफान दाना के खतरे को देखते हुए ओडिशा और पश्चिम बंगाल सरकारों ने संवेदनशील इलाकों को खाली कराकर नागरिकों को सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाने का कार्य शुरू कर दिया है। दोनों राज्यों में शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का आदेश दिया गया है। साथ ही तटरक्षक बल को हाई अलर्ट पर रखा गया है। वहीं तूफान के चलते रेलवे ने 150 से अधिक ट्रेनों को रद्द कर दिया है। चक्रवात के 24 की रात या 25 की सुबह पुरी और सागर द्वीप के बीच तट से टकराने की आशंका है। तटरक्षक बल की ओर से मंगलवार को कहा गया है कि वह तूफान के खतरों को देखते हुए हाई अलर्ट पर है और अपने पोत और विमानों को संभावित संवेदनशील इलाकों में तैनात कर दिया है। मौसम विभाग के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्र ने कहा कि पुरी से पश्चिम बंगाल के सभी पूर्वी तटीय क्षेत्रों के इस चक्रवात से प्रभावित होने की आशंका है। ओडिशा राजस्व एवं आपदा प्रबंधन मंत्री सुरेश पुजारी ने कहा कि राज्य सरकार ने सभी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। उन्होंने कहा कि सभी सुविधाओं से युक्त 250 राहत शिविरों को तैयार किया गया है। भुवनेश्वर हवाई अड्डे पर पहुँचे एक सौ बावन जवान, सातवीं बटालियन एनडीआरएफ भटिंडा के सहायक कमांडेंट पंकज शर्मा ने कहा कि पाँच टीमें हैं, कुल एक सौ बावन जवान हैं। हम भटिंडा से भुवनेश्वर हवाई अड्डे पर आए हैं और हमें पाँच जिलों में तैनात किया जाएगा। हमारे पास आवश्यक उपकरण है। चक्रवात बचाव अभियान और बाढ़ जल बचाव अभियान के लिए हमारा मुख्य कार्य बचाव निकासी और, और राहत सामग्री वितरित करने के लिए जिला प्रशासन की मदद करना है। ओडिशा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी चक्रवात दानी के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए एक्स पर पोस्ट कर लिखा कि चक्रवाती तूफान और भारी बारिश की आशंका के मद्देनजर सभी विधायकों को चक्रवात से निपटने के लिए अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों में मौजूद रहना चाहिए और राहत एवं बचाव कार्यों में तेजी लाने के लिए जिला प्रशासन के साथ समन्वय करना चाहिए। उन्होंने कहा कि सभी विधायकों को अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों के लोगों के साथ रहने और उन्हें आवश्यक सहायता प्रदान करने का हर संभव प्रयास करना चाहिए। चक्रवात दाना के संभावित असर को देखते हुए एक सौ पचास से ज़्यादा यात्री ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। रेलवे के अधिकारी ने मंगलवार को बताया कि Howrah Secunderabad Falaknuma express, Kamakhya Yesvantpur AC express, Howrah Puri Shatabdi express, Howrah Bhubaneswar Shatabdi express और हावड़ा यशवंतपुर एक्सप्रेस सहित 150 से ज़्यादा ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। निरस्त ट्रेनों को अपने प्रस्थान बिंदु से 23 से 25 अक्टूबर को रवाना होना था। उन्होंने कहा कि यदि हालात बिगड़े तो और ट्रेनों को निरस्त किया जा सकता है।